नमस्कार, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL और इस समय आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे हैं IBN24 पर। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि Bajaj Finance लिमिटेड, जिसके ऊपर लोगों के साथ धोखाधड़ी करने के आरोप हैं, जिसके ऊपर चेक बाउंस के नाम पर लोगों को लूटने के आरोप हैं, जिसके ऊपर आरोप है कि लोगों ने कभी लोन अप्लाई नहीं किया, उन लोगों के नाम पर लोन हुए हुए हैं, जिसके ऊपर आरोप है कि ये लोग कंपनी, जो ये कंपनी है, जो इसके अधिकारी हैं, वो अपने ग्राहकों की सुनवाई नहीं करते। यही कंपनी, मैं आपको बता दूं कि जब हमने Bajaj Finance के खिलाफ एक मुहिम चलाई थी, आवाज़ उठाई थी, ग्राहकों की आवाज़ को सरकार तक, पुलिस तक, प्रशासन तक, करनाल के सांसद संजय भाटिया तक पहुंचाया था। इस सभी के बाद जो Bajaj Finance लिमिटेड है उसने हमारी आवाज़ को, यानी कि आपकी और मेरी, हमारी आवाज़ को दबाने के लिए हाई कोर्ट का रुख किया था। हाई कोर्ट में जाने के बाद Bajaj Finance लिमिटेड को मुंह की खानी पड़ी और हमारे अधिवक्ताओं ने कंपनी को ना केवल आईना दिखाया बल्कि उन्हें कोर्ट के अंदर धूल तक चटाई कि आप जिस तरह की, यानी कि आप जो हाई कोर्ट है, पंजाब और Haryana हाईकोर्ट है, उनसे जो रिलीफ मांग रहे हैं, असल में आप उसके हकदार नहीं हैं। अगर आप करना ही चाहते हैं तो लोगों को आप रिलीफ दें। इस तरह से पत्रकारों के ऊपर मामले दायर करवाकर आप किसी की आवाज़ को दबा नहीं सकते। और दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद कोर्ट हमारे वकीलों की दलीलों से सहमत हुए और Bajaj Finance लिमिटेड ने जो बड़े-बड़े वकील खड़े किए थे उनकी धज्जियां उड़ाते हुए हमारे वकीलों ने Bajaj Finance की जो अपील थी, जो उनकी पिटीशन थी, उसे डिसमिस करवा दिया। इसके बाद Bajaj Finance लिमिटेड यही नहीं रुकी। Bajaj Finance के खिलाफ मैं आपको बता दूं, Bajaj Finance लिमिटेड और इनके जो एम्प्लॉय हैं, जिसमें एक मैनेजर है नीरज कुमार उनका नाम है, उनके खिलाफ धोखाधड़ी की धाराओं में मामला दर्ज है और वो फिलहाल ज़मानत लेकर बाहर है, यानी कि ज़मानत उन्होंने ली हुई है और फिलहाल वो जो पुलिस जांच चल रही है उसमें किस तरह का सहयोग कर रहे हैं इस बारे में मैं नहीं कह सकता, लेकिन फिलहाल वो जमानती हैं जो इस Bajaj Finance कंपनी के मैनेजर हैं। उसके बाद Bajaj Finance के खिलाफ लगातार हम बोलते आ रहे हैं कि जिसके साथ भी कुछ गलत हुआ है वो अपनी अपनी जो शिकायतें हैं वो हमें भेज सकते हैं। जिसके बाद अब एक बार फिर से Bajaj Finance लिमिटेड ने हमें एक और कोर्ट का नोटिस भिजवाया है, एक बार और कोर्ट में मामला दायर किया करनाल कोर्ट में, और इसमें एक बार फिर से अपील की गई है, कोर्ट से न्याय मांगने के लिए अपील की गई है कि IBN24 की जो कवरेज है उसके ऊपर रोक लगाई जाए। IBN24 Bajaj Finance लिमिटेड की कोई भी खबर ना चलाए, क्योंकि IBN24 और इसके पत्रकार जनता को गुमराह करते हैं। यहाँ पर सवाल ये है कि जिस जनता ने दफ्तर के बाहर, Bajaj Finance लिमिटेड के दफ्तर के बाहर खड़े होकर रोते हुए आंखों से अपने आंसू दिखाए थे, ये बताया था कि किस तरह से उनके साथ धोखाधड़ी हो रही है, चेक बाउंस के नाम पर हज़ारों रुपए उनसे वसूले गए, हज़ारों रुपए उनके अकाउंट में खड़े कर दिए गए, उनके सिबिल ख़राब कर दिए गए। कुछ लोग ऐसे भी सामने आए जिन्होंने कहा कि हमने ये लोन लिया नहीं था, फिर भी हमारे नाम पर Bajaj Finance लिमिटेड ने धोखाधड़ी करते हुए लोन कर दिया। हमने उनकी आवाज़ जब आप तक, सरकार तक, प्रशासन तक पहुंचाई है, तो ऐसे में Bajaj Finance लिमिटेड ने एक बार फिर से दबाव डालने के लिए, दबाव बनाने के लिए कोर्ट में मामला दायर किया है, जिसे अब हम कोर्ट में फिर से लड़ेंगे जैसे हाई कोर्ट में लड़े थे। हालांकि मैं आपको बता दूं कि इस मामले में सीधे तौर पर मेरा कोई लेना देना नहीं है, लेकिन मैं आप लोगों की आवाज़, आम जनता की आवाज़ बनकर इस मामले को लगातार उठा रहा हूं और आगे भी उठाता रहूंगा। फिलहाल बात यह है कि क्योंकि Bajaj Finance लिमिटेड है तो उन्होंने क्या कुछ लिखा है। सबसे पहले तो वो इसमें पिटीशन में एक बात लिख रहे हैं कि हमने जो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं उनके ऊपर सवाल उठाए हैं। इस बात का Bajaj Finance लिमिटेड को सख्त ऐतराज़ है कि हम देश के प्रधानमंत्री के ऊपर सवाल क्यों उठा रहे हैं। अरे भाई, देश के प्रधानमंत्री भी तो हम में और आप में से ही एक हैं। क्या उन्हें उड़न तश्तरी कोई छोड़कर गई थी? बिल्कुल नहीं। जो देश के प्रधानमंत्री हैं उनसे सवाल पूछा जा सकता है। जनता का, मीडिया का ये पूरा पूरा, यानी कि पूरा पूरा मैं बता दूं कि जनता और मीडिया का ये अधिकार बनता है कि वो देश के प्रधानमंत्री से सवाल पूछे कि ऐसी कंपनियों के ऊपर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही। मैं फिर से ये बात रिपीट कर रहा हूं कि ऐसी कंपनियों के ऊपर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि इसी कंपनी ने एक बात और बोली है कि जो ये पत्रकार हैं AAKARSHAN UPPAL, ये Haryana गवर्नमेंट से एग्रीडेटेड नहीं है। यही यही बात इन्होंने हाई कोर्ट में भी बोली थी, जो पिटीशन उनकी पहले से डिसमिस कर दी गई है, क्योंकि इस बात का कोई बहुत ज़्यादा लेना देना है नहीं। एग्रीडेशन सिर्फ तब ज़रूरी होता है अगर हमें कोई सरकारी कवरेज करनी होती है, ये भी तब अगर कोई सरकारी अधिकारी इसके लिए ऐतराज़ करे तो ही एग्रीडेशन ज़रूरी होता है। अदरवाइज़ किसी भी प्राइवेट कंपनी या प्राइवेट व्यक्ति की खबर कवर करने के लिए एग्रीडेशन की ज़रूरत नहीं है। लेकिन क्योंकि Bajaj Finance के पास ज़्यादा कुछ कहने को नहीं है, इसलिए वो इस बात को बार बार मुद्दा बना रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने बोला है कि IBN24 के जो पचासी हज़ार दर्शक हैं उनके बीच में लगातार हमारी छवि को धूमिल किया जा रहा है। तो मैं Bajaj Finance और इसके जितने भी सलाहकार हैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि IBN24 NEWS NETWORK के लगभग 16 लाख से ज़्यादा फॉलोअर Facebook के ऊपर है, एक लाख साठ हज़ार सब्सक्राइबर हमारे YouTube के ऊपर है। वो अपनी गिनती को एक बार ठीक कर लें, क्योंकि जब आप कोई पिटीशन फाइल करते हैं तो उसमें कम से कम आंकड़े तो आप सही दें। आप ये भी दिखाना चाहते हैं कि हम जो कवरेज कर रहे हैं लोग हमें उस कवरेज को देख भी रहे हैं, साथ में ये भी कह रहे हैं कि हम लोगों को मिसलीड भी कर रहे हैं। अगर हम लोगों को मिसलीड करते तो करोड़ों लोग हमारी खबर को देखते ना, लाखों लोग उसे शेयर ना करते और लाखों लोग उसे पसंद भी ना करते। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, अब जो मेन मेन मुद्दे हैं, मैं आप, मैंने इसमें आपको बता दूं कि येलो कलर से जो आप देख रहे हैं हाईलाइट्स मैंने किया हुआ है, ये वो मुद्दे हैं जिसको इन्होंने उठाया हुआ है। सबसे पहले ये बात करते हैं बत्तीस नंबर पॉइंट पे, यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि जो AAKARSHAN UPPAL पत्रकार है, ये चीप तरह की जो पॉपुलैरिटी है, चीप तरह की यानी कि गिरी हुई जो विख्याति है, उसे प्राप्त करने के लिए इस तरह की खबरें चलाते हैं। यहाँ पर मैं सवाल Bajaj Finance से पूछना चाहता हूँ कि अगर हम चीप पब्लिसिटी के लिए कर रहे हैं तो आप लोगों को रिलीफ क्यों नहीं देते? क्यों नहीं आप सामने कैमरे पे आकर ये बात बोलते कि आपका इस बारे में क्या पक्ष है? क्यों नहीं आप सामने आकर बोलते कि आपके ऊपर धोखाधड़ी का जो मामला दर्ज हुआ, एक गरीब आदमी जिसके नाम पर आपने लोन करवाया वो धोखाधड़ी कैसे हो गई उसके साथ? अगर ये चीप पब्लिसिटी है तो क्या करनाल के जो सांसद हैं उन्होंने वित्त मंत्री और प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री जी को जो चिट्ठियाँ लिखी, क्या वो भी चीप पब्लिसिटी के लिए लिखी? यहाँ पर मेरा उनसे ये सवाल है, यानी कि और कुछ ये नहीं मिला तो इन्होंने कह दिया कि चीप पब्लिसिटी के लिए सब कुछ कर रहे हैं। दूसरा ये बात बोल रहे हैं कि ये देखिए इनके पचासी हज़ार फॉलोअर हैं, ये ऐसा अपनी पिटीशन में लिख रहे हैं। और मैं इनको बिल्कुल करेक्ट कर दूं एक बार फिर से Bajaj Finance को कि सोलह लाख से ज़्यादा फॉलोअर हमारे Facebook पर हैं, क्योंकि हम चीप पब्लिसिटी के लिए खबरें करते हैं। शायद मुझे लगता है कि आपका यहाँ पर ये कहना होगा Bajaj Finance एक बार अपना भी Facebook Page देख ले और एक बार देख ले कि लोग उन्हें कितना पसंद करते हैं। सारे के सारे स्क्रीनशॉट मेरे पास हैं। इसके अलावा कंपनी ये दावा करती है कि हम one of the top most NBFC in India हैं and hold a very high reputation in the public and market. अब सवाल ये है कि अगर आपकी रेपुटेशन इतनी ज़्यादा अच्छी थी तो आखिर आपके बचाव में ग्राहक सामने क्यों नहीं आ रहे? आपने जिन लोगों को लोन दिए, जिनके लोन बिल्कुल ठीक चल रहे हैं, वो लोग सामने क्यों नहीं आके बोलते? सभी लोग नेगेटिव आपके बारे में क्यों बोलते हैं? सभी लोग जो खबर को शेयर कर रहे हैं जाहिर तौर पर वो आपसे परेशान होंगे, तभी वो इस बात को यानी कि शेयर करते हैं। ये देखिए, उसके बाद ये लिखते हैं the videos of the defendant are defaming the plaintiff, यानी कि जो Bajaj Finance है उसको यानी कि कहीं ना कहीं डिफेम हो रही है वो company, and have caused grave harm, damage and losses to the plaintiff, including the damage to high reputation and goodwill of the plaintiff in the eyes of general public. ये कह रहे हैं कि जो जनता की आंखों में उनकी इज्जत बनी हुई है, जनता की आंखों में जो उनका सम्मान बना हुआ है हमारी खबरों से, वो कहीं ना कहीं इनको खराब होता हुआ दिख रहा है। इस बात का जवाब आम जनता ही दे सकती है, क्योंकि आम जनता ज़्यादा जानती है कि इज्जत किसकी ज़्यादा है। The business of the plaintiff is also highly affected, यानी ये देखिए ये बात मान रहे हैं इस बात को, the business of the plaintiff is is also highly affected, यानी ये कह रहे हैं कि जो हमारा बिजनेस है ये बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ है इन खबरों से। तो अब यहाँ पर सवाल उठता है कि अगर आपकी पॉलिसीज़ ठीक थी, अगर आपका पक्ष ठीक था, अगर लोग आपसे परेशान नहीं थे, आपने किसी के साथ धोखाधड़ी नहीं की, तो आपका बिजनेस अफेक्ट कैसे हो सकता है? सरकार के बारे में रोज़ इतनी खबरें छपती हैं, सरकार का तो कोई बिजनेस अफेक्ट नहीं हो रहा, बल्कि सेल वैसी की वैसी रहती है। पेट्रोल पंपों की खबरें रोज़ लगती हैं, तो क्या पेट्रोल पंप की सेल कम हो जाती है? ऐसा नहीं होता। बैंकों के बारे में रोज़ खबरें लगती हैं, तो क्या बैंकों में लोग अकाउंट खोलना बंद कर देते हैं? ऐसा बिल्कुल नहीं होता। यहाँ पर समझने वाली बात है कि यहाँ पर इन्होंने ये एक्सेप्ट भी किया है कि इनके बिजनेस को इस वजह से लॉस हुआ है, और वो लॉस हमारी या आपकी वजह से नहीं, इनकी हरकतों की वजह से हुआ है, और वो हरकतें लोगों ने खुद कैमरे पर आकर बताई थी। आगे भी हम जल्दी ही और ऐसे लोगों को सामने लेकर आएंगे जिनके साथ Bajaj Finance ने इस तरह की धोखाधड़ी की है। इसके अलावा ये कहते हैं कि लगातार अप्रैल 2020 में, मई 2020 में, जून 2020 में, जुलाई 2020 में इन्होंने बहुत सारी जो कवरेज है वो की, जिससे हमारा नुकसान हुआ है। और साथ में कह रहे हैं कि ये बदला लेने के लिए ऐसा कर रहे हैं। Bajaj Finance से मेरी कोई पार्टनरशिप नहीं रही, तो मेरा कोई बदला लेने का तो सवाल यानी कि बनता ही नहीं है। The defendant has no right to circulate this kind of defamatory videos, यानी ये अब हमारे और आपके अधिकारों के ऊपर बात कर रहे हैं। कह रहे हैं कि जो AAKARSHAN UPPAL या IBN24 है उसके पास कोई अधिकार नहीं है कि वो इस तरह के वीडियो बना सके। तो मैं जानना चाहता हूं Bajaj Finance लिमिटेड, इनके वकील और इनके अधिकारियों से कि अगर सोशल मीडिया पर कोई वीडियो पोस्ट नहीं किया जा सकता तो फिर सोशल मीडिया बनाया किस लिए गया है? यानी आप किसी की सुनवाई भी नहीं करेंगे और आप ये भी नहीं चाहेंगे कि आपकी आवाज़ यानी कि लोगों की आवाज़ सरकार तक, प्रशासन तक और आप तक पहुंचे, इतनी तो आपको शर्म आनी चाहिए थी। इसके अलावा जो इनके अधिवक्ता हैं, मैं आपको बता दूं, इनके अधिवक्ता मेरे बहुत अच्छे दोस्त भी हैं, वो ये कह रहे हैं कि ये किसी तरह के पत्रकार नहीं है, IBN24 एक फेक न्यूज़ चैनल है। यहाँ पर मैं उन अधिवक्ता से ये बात कहना चाहता हूँ कि आपकी कवरेज भी मैंने सेक्टर 32 में की थी, अगर आपको याद नहीं होगा तो मैं इस खबर के बाद वो चला भी सकता हूँ, आप इसमें कमेंट कीजिए, मैं आपको चलाऊँगा। और आपने बिल्कुल हाथ जोड़कर इस तरह से सामने मुझे बयान दिए थे और आपने कई बार फ़ोन कर कर हमें बुलाया था, यानी कि अपनी कवरेज के लिए तो आप फेक मीडिया को बुला सकते हो, लेकिन Bajaj Finance की कवरेज की जब बात आती है तो वो मीडिया फेक हो जाता है, जो आपकी यानी कि हरकतों को जनता को दिखाता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं इन्होंने और क्या लिखा है, ये लिखते हैं कि there is a grave apprehension that the defendant will himself or through representative may continue to defame the plaintiff। यानी ये कहते हैं कि जो डिफेंडेंट है यानी कि IBN24 News Network है, वो आगे जाकर भी इस तरह के वीडियोस जारी कर सकते हैं, इसलिए इनकी वीडियो के ऊपर जब तक इस केस का फैसला नहीं हो जाता इसके ऊपर रोक लगानी चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि जब तक पीड़ित लोग, जिन लोगों के साथ Bajaj Finance ने गलत किया, जब तक वो आते रहेंगे तब तक ये वीडियोस चलते रहेंगे, बनते रहेंगे, उनकी बात सरकार तक, प्रशासन तक और Bajaj Finance के जो अधिकारी सुनने को तैयार नहीं है उन तक नहीं पहुंचती, तब तक ये वीडियोस बनती रहेंगे। हालांकि आपने ये रिलीफ कोर्ट से ज़रूर मांगा है, हम अपने अधिवक्ताओं को, वकीलों को कोर्ट में खड़ा करेंगे और इस बात की पूरे तरीके से कानूनी लड़ाई लड़ेंगे, जिसकी तीन दिन बाद डेट भी लगी हुई है, इसको हम पूरे तरीके से डिफेंड करेंगे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Thus it has become necessary to restrain the defendant from recording and circulating any videos, post, messages, material on social media, web media or otherwise against the plaintiff. ये कहते हैं कि फिलहाल जो डिफेंडेंट है इनके ऊपर पूरी तरह से रोक लगनी चाहिए कि ये ना तो कोई रिकॉर्डिंग कर सके, ना ही कोई पोस्ट डाल सके, ना कोई मैसेज कर सके, मटेरियल कोई भी सोशल मीडिया पर ना डाले, ना ही कहीं यूट्यूब पर डाले। यानी आप डर देखिए, डर देखिए आप Bajaj Finance का कि तुरंत रोक लगे। यही इन्होंने डर हाई कोर्ट में भी दिखाया था, डिसमिस कर दी जज साहब ने उनकी रिक्वेस्ट। क्यों डिसमिस कर दी? क्योंकि इस तरह का कोई नियम कायदा कानून नहीं है कि आप किसी को आवाज़ जो बुलंद करने से रोक सकें। ऐसा उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले अंग्रेजों के राज में होता था, या जब इंदिरा गांधी जब प्रधानमंत्री थी देश की, जब इस देश के अंदर इमरजेंसी का दौर था, ये उस समय होता था। इस समय इमरजेंसी का दौर नहीं है, इसलिए मुझे नहीं लगता कि आपकी जो ये आप रिलीफ मांग रहे हैं ये एक जायज़ रिलीफ है। इसके अलावा साथ में ये कहते हैं कि हम अ, हमारा राइट है कि हम क्रिमिनल और सिविल प्रोसीडिंग्स भी कर सकते हैं, जो कि क्रिमिनल प्रोसीडिंग ये कर चुके हैं। करनाल पुलिस ने उसकी जांच की थी, उस जांच में इनकी शिकायतें झूठी पाई गई और उनको फाइल कर दिया गया। सिविल कोर्स ये एक बार पहले डाल चुके हैं हाई कोर्ट में, एक बार फिर से हाई कोर्ट चले गए हैं और हम उनका स्वागत करते हैं। अगर वो एक बार और भी जाना चाहें तो हम फिर उनका स्वागत करेंगे, क्योंकि न्याय के लिए लड़ना उनका भी काम है, हमारा भी काम है और उस जनता का भी काम है। जो भी लोग इस खबर को जहाँ तक देख रहे हैं, दोस्तों ये लड़ाई मेरी लड़ाई नहीं है, ये लड़ाई आपकी लड़ाई है, जिसके लिए मैं Bajaj Finance के ऑफिस तक गया था। लगातार मैं इनका इनके अगेंस्ट रिकॉर्ड इकट्ठा कर रहा हूं और यही इस समय कोर्ट में प्रेजेंट किया जाएगा। कोर्ट में हम लोग दिखाएंगे कि कितनी शिकायतें Bajaj Finance के खिलाफ पूरे हिंदुस्तान से हमारे पास आई हैं, ना केवल करनाल से, ना केवल करनाल डिस्ट्रिक्ट से, ना केवल Haryana से, बल्कि पूरे देश से हमारे पास कितनी कंप्लेंट्स इनकी आई हैं, ये हम सब कोर्ट में दिखाएंगे। क्योंकि कोर्ट ऐसा नहीं होगा कि एक तरफ की सुनेगा, दोनों तरफ की कोर्ट सुनता है। ये पाकिस्तान का कोर्ट नहीं है, ये हमारे देश का कोर्ट है। यहाँ पर दोनों को बराबर का मौका दिया जाता है और सत्य की जीत होती है, न्याय की जीत होती है। ऐसा नहीं होता कि कोई कुछ भी लिख कर डाल दे और कोर्ट वैसा ही डिसीजन दे दे। मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा। उसके बाद ये देखिए रिलीफ मांग रहे हैं, रिलीफ मांग रहे हैं कि declare that the defendant his and his representative, employees, agents, assignees or any other person acting on his behalf has no right to make records and any videos, any post, any published defamatory, जो डेफामेटरी वीडियोस है, ऐसा ये बोल रहे हैं। और ये देखिए साथ में कह रहे हैं कि जैसी इन्होंने तीस चार दो हज़ार बीस को, सोलह पाँच दो हज़ार बीस को, पंद्रह पाँच दो हज़ार बीस को, सोलह पाँच दो हज़ार बीस को, तेरह छः दो हज़ार बीस को, सात छः दो हज़ार बीस को, तीन सात दो हज़ार बीस को, तेरह सात दो हज़ार बीस को और उनतीस सात दो हज़ार बीस को जिस तरह की वीडियोस बनाई है, ऐसी वीडियोस ये और ना बनाए, इसको रोका जाए और इन वीडियोस को सर्वर से हटवाया जाए। मैं आपको बता दूं कि यही अपील इनकी डिसमिस कर चुका है हाई कोर्ट, अब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में पहुंच गया, सेम वही चीज़ें लेके कि वीडियोस को डिलीट करवाया जाए। अगर कोर्ट कहेगा तो हम ऐसा जरूर करेंगे, लेकिन मैं फिर बोल रहा हूं कि कोर्ट में यानी कि न्याय मिलता है, वहाँ पर अन्याय नहीं होता किसी के साथ, और हम इस लड़ाई को वहाँ तक लड़ेंगे जहाँ तक हमें इस लड़ाई को लड़ना चाहिए, क्योंकि ये लड़ाई मेरी लड़ाई नहीं है दोस्तों, ये लड़ाई आपकी लड़ाई नहीं है, ये लड़ाई हमारी लड़ाई है। और ये देखिए अपनी कंपनी को तो ये रेपुटेटेड बता रहे हैं, हमें फेक न्यूज़ बता रहे हैं। फेक न्यूज़ हम चलाते हैं और अपनी कंपनी का पक्ष ये बाय ईमेल हमें भेजते हैं कि हमारा पक्ष भी कृपया करके छाप दीजिए। फ़ोन भी आए थे मेरे पास इनके कि हमारा पक्ष भी छाप दीजिए, लेकिन मैं इनके पक्ष से सेटिस्फाइड नहीं था। जब मैंने इनसे क्रॉस क्वेश्चन किए तो उसके बाद इन्होंने कोई जवाब नहीं दिया था। जितने भी लोगों ने इस खबर को देखा, इस खबर को देखें भी, शेयर भी करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं Bajaj Finance के बारे में आप क्या सोचते हैं, ताकि Bajaj Finance वाले भी पढ़ लें कि लोग उनके बारे में क्या सोचते हैं। अगर ये बहुत इज्जतदार कंपनी है तो वो इज्जत भी इन्हें दिखनी चाहिए, लेकिन अगर इन्होंने गलत किया है लोगों के साथ तो वो भी इन्हें वहाँ पर ज़रूर दिखना चाहिए। आप सभी लोगों से अपील, इस खबर को देखने वाले इस खबर को शेयर भी करें। आप देख रहे हैं IBN24 करनाल से सीधा लाइव, जहां पर मैंने आपको बताया कि Bajaj Finance का एक और कोटिस नोटिस हमारे पास आया है और हम एक बार फिर से आपकी लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हैं, तैयार हैं और तैयार हैं। जय हिंद।